बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बहुत ही खस्ता करारे से और मज़ेदार से आलू के समोसे बनाकर तैयार करेंगे, जो कि बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनाएंगे। ये समोसे बहुत ही ज़्यादा मज़े के, बहुत ही टेस्टी और चटपटे से बनकर तैयार होंगे। आप इसको इवनिंग स्नैक के तौर पर गर्मा-गर्म चाय के साथ सर्व कर सकते हो। तो फिर चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आलू समोसों की रेसिपी को। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने आधा किलो की जितना मैदा लिया हुआ है। मैदे की जगह आप गेहूं का आटा भी ले सकते हो। इसमें हम नमक ऐड करेंगे। तो तकरीबन आधा टीस्पून की जितना मैंने इसमें नमक ऐड किया है और एक टीस्पून इसमें डालेंगे अजवाइन। अजवाइन क्योंकि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है और क्योंकि हम मैदे के समोसे बना रहे हैं तो अजवाइन डालना ज़रूरी है। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को एक बार अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं तकरीबन एक चौथाई कप घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसके बजाय ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। घी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। अब देखिए पूरा घी मैंने इसमें डाल दिया है और घी को हम अच्छी तरह से रब करते हुए मैदे में मिक्स करेंगे। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर आ, मैदा जो है एकदम क्रम्बली सा हो गया, इसका टेक्सचर चेंज हो गया है और इसकी जब इस तरह से मुट्ठी बांधेंगे तो वो आसानी से बन रहा है। तो मतलब घी का जो घी की जो क्वांटिटी है इसमें वो एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर इसका टाइट सा डो गूंद कर तैयार करेंगे। क्योंकि हम समोसों के लिए डो गूंद रहे हैं तो डो एकदम टाइट होना चाहिए और अच्छी तरह से इसका डो बाइंड कर लीजिए। अब देखिए ये काफ़ी अच्छे से बाइंड हो गया है। तो हमें इसको बिल्कुल भी मसलना नहीं है, इसको बिल्कुल भी गूंदना नहीं है। इसी तरह से ये सिर्फ बाइंड हो जाए तो अब हम इसको कवर कर देंगे। तो आप किसी प्लेट से इसको कवर कर लीजिए या फिर क्लिंग रैप हो तो उससे कवर कर कर रख दीजिए तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और जब तक डो हमारा रेस्ट कर रहा है तो हम मज़ेदार सा आलू का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो एक पैन में एक से दो टेबलस्पून के जितना ऑयल ऐड कर लीजिए। ऑयल को गर्म करने के बाद हम इसमें एक टेबलस्पून कुटा हुआ धनिया और एक टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड कर लीजिए, जो कि डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। लो फ्लेम पर इन मसालों को कुछ सेकेंड्स के लिए स्टर कर लीजिए। एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ अदरक और दो से तीन हरी मिर्ची ऐड कर लीजिए बारीक कट की हुई, और इन मसालों को भी हम लो फ्लेम पर मिलाकर मिक्स कर देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे लो फ्लेम पर। तो तकरीबन एक से दो मिनट के लिए इनको भून लीजिए। और जब ये मसाले भी अच्छे से भुन जाए तो इसमें एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून कश्मीरी मिर्च, और इसी के साथ ही इसमें एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर और एक टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिए। अच्छी तरह से मिला दीजिए। तो मिर्ची और नमक जो है वो आप अपने पसंद के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अच्छी तरह से मिला करके इन मसालों को भी एक मिनट के लिए भून लीजिए। उसके बाद हम इसमें आधा कप के जितने फ्रेश मटर ऐड करेंगे और डाल करके मटर को भी हम मसालों के साथ पहले अच्छी तरह से मिला देंगे। मिक्स करने के बाद हम मटर को कुछ देर के लिए पकाएंगे, तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि मटर भी अच्छी तरह से गल जाएगा। तो इसमें एक टेबल स्पून की जितना पानी ऐड कर लीजिए। तो बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, एक से दो टेबल स्पून के जितना पानी डालकर इसको अच्छी तरह से मिला दीजिए। और अब हम इसको कवर करके तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर, जब तक कि मटर जो है वो अच्छी तरह से गल जाएगा।
और अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हो तो आपको इसको गलाने की, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट होता है तो वो जल्दी गल जाता है। अब देखिए मटर भी अच्छी तरह से गल गया है तो अब हम इसमें आधा किलो उबले हुए और रफली मैश किए हुए आलू डालेंगे और डाल करके हम आलूओं को भी मीडियम फ्लेम पर मसालों के साथ, मटर के साथ अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो इसको हल्के से मैश करते हुए स्पैटुला की मदद से ही आलूओं को तोड़ते हुए मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से। अब हम इसमें एक टेबलस्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे तो इसको हाथों से इस तरह से क्रश करके ऐड कर लीजिए। इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है समोसों में। और डाल करके इसको भी हम अच्छी तरह से आलू के साथ मिला देंगे और मिला करके एक मिनट के लिए भून लीजिए इसको मीडियम फ्लेम पर। और यहाँ पर देखिए तकरीबन हमारा आलू का मसाला जो है वो बनकर तैयार हो गया है। तो गैस की फ्लेम को इस टाइम आप बंद कर दीजिए। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, इसको भी अच्छी तरह से मिला दीजिए। और इसी के साथ देखिए हमारी आलू की स्टफिंग जो है वो बनकर तैयार हो गई है। तो पहले इसको अच्छी तरह से ठंडा हो जाने दीजिए, उसके बाद हम इसके समोसे बनाकर तैयार करेंगे। और यहाँ पर देखिए हमारे डो को भी रेस्ट करते हुए तकरीबन 25 मिनट हो गए हैं। तो डो को भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए काफ़ी अच्छे से डो जो है सेट हो गया है। टाइट सा डो हमने इसका गूंदा था तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है, बहुत ज़्यादा भी ये सॉफ्ट नहीं हुआ है। तो अब हम इसको दो पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। उसके बाद एक पोर्शन जो है वो हम कवर कर कर रख देंगे ताकि वो ड्राई ना हो। अब दूसरा पोर्शन लेकर हम इसके छोटे छोटे से बॉल्स कट कर लेंगे। तो इसको इस तरह से लंबा कर लीजिए और उसके बाद इसके इक्वल साइज़ के पोर्शंस कट कर लीजिए। देखिए इसको मैंने छः इक्वल पोर्शंस में कट कर लिया है। अब हम इसको एक स्मूथ सा बॉल की शक्ल दे देंगे। देखिए इस तरह से थोड़ा सा इसको हथेलियों के बीच में घुमाकर स्मूथ कर लेंगे और अब हम इसको रोल कर लेंगे। तो थोड़ा सा सूखा मैदा इसके ऊपर डस्ट कर लीजिए और इसको ओवल शेप में रोल कर लीजिए। तो बहुत ज़्यादा मोटा या फिर बहुत ज़्यादा पतला भी हमें इसको नहीं बेलना है। तो मीडियम थिकनेस की samosa शीट हम बेल कर तैयार करेंगे। उसके बाद हम इसको सेंटर में से कट कर लेंगे और इसी के साथ हमारे एक चपाती में से ही दो samosa शीट बनकर तैयार हो जाएंगे। देखिए इसी तरह से मैंने सारे बना लिए हैं। तो इसको कवर कर कर रखिएगा वरना फिर ये ड्राई हो सकते हैं। तो एक samosa शीट लेकर इसके किनारे पर हम इस तरह से पानी लगाएंगे। तो पानी को अच्छी तरह से लगाइएगा। उसके बाद इस तरह से इसको देखिए फोल्ड कर लीजिए, अच्छी तरह से प्रेस करते हुए इसको स्टिक कर लीजिए। तो देखिए इसकी एक ट्रायंगल सी बन जाएगी। तो अब हम इसके अंदर ये आलू की स्टफिंग करेंगे। तो एक से दो टेबलस्पून की जितनी आलू की स्टफिंग डालकर इसके किनारों पर इस तरह से अच्छी तरह से पानी लगा दीजिए। और देखिए इस तरह से हमें इसकी एक प्लेट बनानी है और उसके बाद हम इसको इस तरह से अच्छी तरह से प्रेस करते हुए स्टिक कर लेंगे। तो अच्छी तरह से इसको दबाइएगा वरना फिर ये फ्राई करते वक्त खुल सकता है। और इसी तरह से हम सारे समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए कितनी परफेक्ट शेप आई है इसकी।
और बहुत ही आसानी के साथ ये बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए इसी तरह से मैंने सारे ही बना लिए हैं। इस पॉइंट पर आप चाहो तो इसको फ्रीज़ भी कर सकते हो। तो अब चलिए हम समोसों को फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए समोसों को फ्राई करने के लिए ऑयल जो है वो गर्म नहीं होना चाहिए, हल्के गर्म तेल में हमें समोसों को डालना है। और देखिए जैसे ही मैं समोसे इसमें डाल रही हूँ तो बिल्कुल हल्के हल्के से इसमें बबल आ रहे हैं। इसका मतलब है कि ऑयल जो है वो बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म नहीं है। और इसी तरह से जितने समोसे एक बार में आ रहे हैं उतने डाल दीजिए और डाल करके आपने इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। कुछ देर तक इसको इसी तरह से सिकने दीजिए और कुछ देर के बाद ही आप देखोगे कि ये फ्राई होकर ऊपर आने लगे हैं और गैस की फ्लेम जो है वो इस वक्त बिल्कुल लो है। और देखिए थोड़ी देर में ही ये ऑयल में तैरने लगे हैं, अपने आप ही ये ऊपर आ गए हैं। तो हम इसको थोड़ा सा स्टर कर लेंगे, इनकी साइडों को चेंज कर लेंगे और हमने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। इस वक्त तक भी हमारी गैस की जो फ्लेम है वो लो है। अब देखिए इन पर हल्का सा कलर आने लगा है, तो इस वक्त आपने गैस की फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा लेना है। तो लो टू मीडियम के दरमियान इसको रख लीजिए और जब तक फ्राई कर लीजिए जब तक के समोसों पर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा कलर नहीं आ जाता और जब तक ये क्रिस्पी और करारे से नहीं हो जाते। और अब देखिए समोसे जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं और इन पर बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ गया है। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से जितना डार्क या फिर जितना लाइट कलर चाहते हो उतना रख लीजिएगा। अब देखिए समोसे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, काफ़ी अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो अब हम इसको ऑयल में से निकाल देंगे और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते हैं। तो इनको निकाल करके आप एब्जॉर्बेंट पेपर पर भी रख सकते हो या फिर किसी भी छलनी में रख लीजिए ताकि ये जो है नीचे से सौगी ना हो, नरम ना पड़े और बिल्कुल भी ये खस्ता और करारे ही रहेंगे, बिल्कुल भी ये नरम नहीं होंगे। बहुत ही मज़ेदार से एकदम हलवाई स्टाइल में चटपटे से खस्ता और करारे से हमारे समोसे जो है वो बनकर तैयार हुए हैं। आप इनको शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हो, हरे धनिया पुदीने की चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ इसको सर्व कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होते हैं। तो फिर ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस आसान सी और ज़बरदस्त सी समोसों की रेसिपी को। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।